थारा कोतवाली चेतर में बिजली विपाग द्वारा कमेर्शियल कनेक्शन को घरेलू बता कर कनेक्शन काटने का मामला सामने आया था जिसके बाद पिडित ने मुक्के मंत्री से नियाय की गुहार भी लगाई थी उक्त मामले में काफी उतल पुतल होने के बाद विद्यूत विपाग द्वारा उभोकता के नाम पर एक और मुकदमा दर्च करा दिया गया जिसमें कोई शाक्षि प्रमारित नहीं हो सका तो पिडित ने जिलादिकारी से नियाय की गुहार लगाई और पूरी घटना को बतात के अधिकारी और करमचारियों ने इसे घरेलू कनेक्शन बताकर बिना किसी नोटिस के लाइन काड़ दी थी पिडित पक्ष के अनुसार कनेक्शन दुकान की मालिक कलपना के नाम पर है लेकिन विजली विभाग के लोगों ने उभोकता के पती नबनीत कुमार के नाम से व उकदमा दर्च कराया था विजली पक्ष ने इस मामनी की शिकायत इस्थानी अधिकारियों के साथी मुक्यमंत्री के पोर्टल पर भी दर्च करी थी जिसके बाद पूरे मामने में काफी गहमा घहमी के बाद विद्धित विभाग द्वारा पीडित के खिलाफ विद्धित 29 बारे की घटना हुई थी मैंने उनको विस्तार से बात बताई जो भी विद्धित विभाग की टीम होटल अजन्ता पर आई थी उन पर दबाब डाल रही थी कि 711 2020 की कलपना साडी की चेकिंग करी थी वह अपने यहां से कह दो हमने आपके यहां से बीडियो बनाई है यह बनाने लगे उन्होंने मना कर दिया नाइजास दवाब को उन्होंने उनके नकार दिया जब ही मैं बहां बैठा था पीछे मैंने आकर उनकी बनाने लगा वो सब भागने लगे जब घबराकर भागने लगे मैंने उनका पीछा किया पूर्ण बीडियो बनाई है उसको जिल जादगारी महोदय का धन्यवाद देना चाहूंगा और मैं इस कारवाई से पूर्ण तरीके से संतुष्ट हूं कि जो बिजली विभाग वाले अपने आपको कानून से उपर मानते हैं उनको आप हर चीज का जवाब देना पड़ेगा निश्वक्ष कारवाई होगी तब आज मुझे मालिम हुआ कि एक समाचार पत्र और एक चैनल जो की निश्वक्ष पत्रकारता करता है इन लोगों ने रंजिशन मेरी खबर सही छापने पर उसकी ओफिस की लाइन काड़ दिय जो की इनकी नीच और गिरी हुई हरकतां को ब्यान करती है बिद्द विभाग आज की तारिक में सबसे ज़्यादा ब्रश्टाचारी बिभाग है